तो जय माता दी सभी को, मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ़्टी बैंकनिफ्टी कल 24 जून यानी कि सोमवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे अपॉर्चुनिटी बन सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ़्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। कल की वीडियो में यानी कि लास्ट ट्रेडिंग एनालिसिस वीडियो में दोस्तों हमने डिस्कस किया था, अगर मार्केट गैप अप या गैप डाउन खुलती है तो पहले आधा एक घंटा हम कुछ भी नहीं करेंगे क्योंकि थोड़ा सा प्राइस एक्शन बनाने में समय लगेगा। और फिर जब बैंक निफ़्टी गैप अप खुल गई, डाउन साइड आना शुरू हो गई, तो जब यहाँ से रिकवरी कर दी तब मैंने डेटा अपडेट किया था सुबह कि भाई डेटा नेगेटिव बना हुआ है, बुलिश नहीं बन सकते हैं क्योंकि डेटा में इतना ज़्यादा भी नहीं था क्योंकि निफ़्टी का फ्लैट था लेकिन नेगेटिव था और ब्रेकडाउन हो रहा था। हमने क्या डिस्कस किया था, अगर ये पाँच सौ और छह सौ के बीच में एक पुल बैक दिखा दे और फिर कंटिन्यू करती है तो हमको टारगेट इक्यावन हज़ार दो सौ, इक्यावन हज़ार ये भी मिल सकते हैं। यहीं पे मैंने पेपर ट्रेड करके देखा था जिसमें मेरे को एक सौ चालीस पचास पॉइंट का गेन भी देखने को मिला, यानी कि पाँच सौ के नीचे निकलने पर ही मैंने प्लान किया था, पाँच सौ या फिर पाँच सौ पचास के नीचे जब ये पुल बैक करके डाउन साइड जा रही थी और हमको यहाँ इक्यावन हज़ार दो सौ तक का टारगेट भी मिला। और ये भी हमने डिस्कस किया था कि भाई बीच में मूविंग एवरेज है, ये एक बार मार्केट को ऊपर फेंक सकती है, फिर स्ट्रॉन्ग जो सपोर्ट है वो इक्यावन हज़ार दो सौ का है, फिर इक्यावन पचास हज़ार आठ सौ का है। अभी भी दोस्तों ये बने हुए क्या हमने डिस्कस किया था वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। पहले ये देख लेते हैं कल कहाँ पे मोमेंटम हो सकता है। दो दिन के बाद दोस्तों मार्केट खुलेगी और कहीं ना कहीं निफ़्टी बैंकनिफ्टी ने गिरकर थोड़ा सा रिकवरी दिखा के एक क्लोजिंग ठीक ठाक ही दी है, ज़्यादा नेगेटिव नहीं बोल सकते हैं। हाँ, शेयर्स में थोड़ी सी बिकवाली थी लेकिन इंडेक्स ज़्यादा नेगेटिव नहीं बंद हुए। क्लोजिंग बैंक निफ़्टी की आई है इक्यावन हज़ार छः सौ छियासठ पे। ऊपर वाला दोस्तों जो जोन है हमारा वही है, इक्यावन हज़ार आठ सौ वाला हमारा जोन है ऊपर की साइड। अगर बैंक निफ़्टी फ्लैट खुलती है, थोड़ी सी गैप अप खुलती है, इक्यावन हज़ार आठ सौ के ऊपर निकल के अगर स्विंग बनाती है तो बावन हज़ार तो थोड़ा सा स्पीड से टारगेट मिल सकता है और फिर बावन हज़ार चार सौ, बावन हज़ार तीन सौ, दो सौ ये टारगेट हमको मिल सकते हैं अगर ऐसे प्राइस एक्शन प्राइस एक्शन बनते हुए अपर साइड मार्केट निकलती है तो। बस इंपॉर्टेंट क्या है, ब्रेकआउट एक स्विंग के साथ अगर मिल जाता है तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। साठ सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target के लिए मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। और एक चीज़ दोस्तों मैं आपको और बता देता हूं, हमने जब ये मार्केट इस रेंज में फंस रही थी ना, देखो इस रेंज में जब मार्केट फंसी थी पिछले दस दिन से, तब हमने डिस्कस किया था अगर ब्रेकआउट आता है तो बहुत बड़ा मोमेंटम आ सकता है, क्योंकि ऊपर की दो ऊपर की रेंज में दोस्तों रेजिस्टेंस ही नहीं था। और अगर आप पिछले दो तीन दिन से देखोगे फिर से मार्केट एक रेंज में फंस रही है और ऐसा ही सपोर्ट क्रिएट कर रही है। भले ही आज दोस्तों ने डाउन साइड मार्केट भले ही गिरी, लेकिन जो हम ये वाला ट्रायंगल पैटर्न बना के मैंने आपको सपोर्ट बताया था कि देखिए एक ट्रायंगल पैटर्न ये बन गया, एक ट्रायंगल पैटर्न ये बन गया, यहाँ इसको टच करके जब ये सपोर्ट का काम किया, अब ये टच, ये डाउन साइड आएगी तो फिर ये सपोर्ट का काम करे। अब अगर आप देखोगे तो इसी रेंज ने आके यहाँ पे कहीं ना कहीं सपोर्ट दिया है और फिर अच्छा सा रिकवरी भी दिखा है। तो जब तक दोस्तों इसके नीचे मार्केट नहीं निकल जाती है तब तक थोड़ा सा रिस्की होगा पुट साइड जाना। और पुट साइड दोस्तों अभी भी थोड़े से छोटे टारगेट प्लान करने हैं। कहें छोटे टारगेट से मेरा मतलब है क्योंकि अभी नेगेटिव क्लोजिंग नहीं आई है, प्रॉपर नेगेटिव क्लोजिंग। हाँ, अगर बैंक निफ़्टी दोस्तों कहीं ना कहीं रिकवरी करके ट्रेड करके फिर इसके इक्यावन हज़ार यानी कि राउंड लेवल के आसपास अगर बैंक निफ़्टी क्लोजिंग दे देती तो फिर इसको फॉलो थ्रू मिल जाता और हम कंटिन्यू थोड़े से बड़े टारगेट के लिए प्लान कर सकते थे। ऐसे दोस्तों जब स्पेस नहीं होता है मार्केट में तो उस साइड थोड़े से कम टारगेट प्लान करते हैं। I hope आपको जो मैं पॉइंट समझाने की कोशिश कर रहा हूँ वो समझ में भी आया होगा, ठीक है। तो अगर बैंक निफ़्टी फ्लैट खुलती है या फिर हल्की फुल्की गैप डाउन खुलती है इक्यावन हज़ार चार सौ के नीचे या फिर इक्यावन हज़ार पाँच सौ के नीचे निकल के एक स्विंग बना के फिर से अगर ब्रेक डाउन कर रही है इक्यावन हज़ार चार सौ का, इक्यावन हज़ार तीन सौ का ये लेवल अगर ब्रेक कर रही है तो इक्यावन हज़ार हमारा पहला टारगेट हो जाएगा। इक्यावन हज़ार क्या भाई, बल्कि पचास हज़ार आठ सौ भी फिर हमको मिल सकता है क्योंकि यहाँ पे दो सौ दिन का मूविंग एवरेज है। तो साठ सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। बड़े गैप अप बड़े गैप डाउन में दोस्तों एक चीज़ याद रखनी है, अगर बड़ा गैप अप मार्केट खुल जाती है, बहुत बड़ा गैप अप बावन हज़ार के आसपास, एकदम से मत घुसना क्योंकि शुरुआती एक दो कैंडल नेगेटिव बन सकती हैं। अगर फिर से रिकवरी करती है फिर प्लान कर लेंगे, क्योंकि एकदम से इतना बड़ा गैप अप में मार्केट पहली पंद्रह मिनट की कैंडल बहुत ज़्यादा बड़ी बना देती है, फिर उसके बीच में मार्केट फंसी रहती है, तो ये लोगों को ना फिर ट्रैप ही करती है। ऐसे ही दोस्तों गैप डाउन अगर खुलता है, मान लीजिए इस स्विंग के आसपास गैप डाउन खुला और ब्रेक डाउन कर रही है, तो टारगेट इक्यावन हज़ार का तो हमको जल्दी से मिल सकता है, लेकिन उसके नीचे ना जाने के लिए उसको एक स्विंग बनाना पड़ेगा, फिर हमको मोमेंटम मिलेगा। तो पहले वॉच करना, केवल देखना है मार्केट को, घुसना नहीं है खुलते ही, उसके बाद काम करने का प्लान करना है, मार्केट की डायरेक्शन क्या तय हो रही है। डेटा वगैरह दोस्तों मैं अपडेट कर दूंगा। अब देखिए निफ़्टी का भी मैंने डेटा अपडेट किया था, अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे थी शायद, यहाँ पे निफ़्टी थी जब फ्लैट चल रहा था इसका डेटा, बैंक निफ़्टी का डेटा नेगेटिव था, इस वजह से इसको भी सपोर्ट नहीं मिला और ये भी अल्टीमेटली कहीं ना कहीं जाके गिर गई दिन के लो पे, ये तो बंद हुई है। अब मैं आपको दिखाता हूँ क्या हमने अपडेट किया था, ये देखिएगा नौ बज के दस मिनट पे हमने मैसेज किया था, फिर दस बज के पंद्रह मिनट पे निफ़्टी का डेटा फ्लैट, बैंक निफ़्टी का डेटा नेगेटिव। एक स्विंग बनने का इंतजार करें और डाउन साइड ज़्यादा बड़े टारगेट प्लान ना करें। जब एक दिन का एक दिन नेगेटिव क्लोजिंग नहीं आएगी तब तक ज़्यादा बड़े टारगेट हम प्लान नहीं कर सकते। मैंने वहाँ पे भी बताया था और वीडियो में भी समझाया था। फिर मैंने इसमें पेपर ट्रेड किया था इक्यावन हज़ार पाँच सौ के पुट में, जो कि तीन सौ बीस तीस से इसने हाई लगाया, चार सौ अस्सी के आसपास का इसने हाई लगाया, एक सौ पचास साठ पॉइंट इसमें पेपर ट्रेड में मिले। हालांकि ये भाई कोई रियल के पॉइंट्स नहीं है, ना ही ये रियल का प्रॉफिट है, बस प्रैक्टिस करते हैं, जो वीडियो में सीखते हैं उसी की प्रैक्टिस करते हैं। ऐसा नहीं है कि ये कोई कॉल टिप्स है। भाई कॉल टिप्स के लिए इस ग्रुप में मत ज्वाइन होना। अगर कोई है भी कॉल टिप्स वाला इस ग्रुप में तो हाथ जोड़कर विनती है भाई निकल जाइए, रिक्वेस्ट है आपसे, क्योंकि आप सब कुछ कभी ना कभी कोई मैसेज करोगे मोरल डाउन ही करना है, ठीक है। क्योंकि मैं बुलाता नहीं हूँ किसी को कि आइए मैं कॉल टिप्स दूंगा ये दूंगा, मैं किसी को नहीं बोलता हूँ, फिर भी पता नहीं जबरदस्ती कौन घुसता है कॉल टिप्स के चक्कर में, फिर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे अगर व्यू गलत भी हो जाए, क्योंकि भाई भगवान तो हम है नहीं, तो वो सबसे पहले बकवास करने आते। तो भाई मत आइए अगर आप कॉल टिप्स। हाँ, अगर आप सीखने वाले हो भाई, आपको डेटा कैसा चल रहा है, मेरा पर्सनल व्यू चाहिए या फिर इंपॉर्टेंट लेवल चाहिए और भी बहुत सारे अपडेट चाहिए तो आप ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा। एक चीज़ याद रखना, सर्च करोगे तो इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिलेंगे, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे तीन चार गुना ज़्यादा दिख सकते हैं, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं। उनकी पोस्ट पर आपको ऐसे व्यूज़ नहीं मिलेंगे चालीस हज़ार, पचास हज़ार, इकतालीस हज़ार, क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर है। ना तो भाई मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। प्लीज़ मेरे नाम से भाई किसी को कॉल टिप्स के लिए एक पैसा ना दें, और अभी कोई बैच भी नहीं है एक दो महीने तक, ठीक है। होगा तो मैं अनाउंस कर दूंगा, आप सबको बताया जाएगा, क्योंकि मुझे दोस्तों फुर्सत नहीं मिल रही, मैं खुद की ट्रेडिंग पे थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान दिए हुए हूँ। तो बैच लेने की बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट है, बस सर बैच कब है, बैच कब है, भाई ले नहीं पा रहा हूँ क्योंकि समय का थोड़ा सा अभाव है। जैसे ही मैं थोड़ा सा फ्री हो जाऊँगा, अगर मेरी पोजीशन कोई होल्ड होती है महीने भर के लिए तो मैं उस महीने बैच ले लूँगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए निफ़्टी का देखते हैं। निफ़्टी में क्लोजिंग आई है तेईस हज़ार पाँच सौ, बिल्कुल कड़ाके के लेवल पे क्लोजिंग आई है, बिल्कुल राउंड लेवल पे। तो सिंपल सा है इसका, दो सौ दिन का मूविंग एवरेज टेस्ट हो चुका है निफ़्टी में, और मैं आपको सपोर्ट भी दिखा देता हूँ, एक मिनट रुकिएगा। ये वाला अगर आप देखोगे दो सौ दिन का मूविंग एवरेज भी टेस्ट है, और ये सपोर्ट भी कितनी बार टेस्ट है, एक दो तीन चार पांच बार ये टेस्ट हो चुका है। सिंपल तेईस हज़ार चार सौ पचास पे ये सपोर्ट है, ठीक है। तो अगर निफ़्टी फ्लैट खुलती है पाँच सौ के ऊपर कहीं ना कहीं खुलती है, देखिए ध्यान से सुनिएगा बात को, अगर निफ़्टी थोड़ी सी फ्लैट खुलती है और फिर ये इक्कीस तेईस हज़ार पाँच सौ के नीचे निकल के वापस से तेईस, जैसे तेईस हज़ार पाँच सौ के नीचे निकली, तेईस हज़ार चार सौ अस्सी, चार सौ सत्तर तक आई, मूविंग एवरेज को थोड़ा सा रेस्पेक्ट करके वापस तेईस हज़ार पाँच सौ पे गई और फिर से अगर कंटिन्यू कर रही है तो तेईस हज़ार तीन सौ पच्चीस का भी हमको टारगेट देखने को मिल सकता है। पंद्रह बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। अब आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, चीज़ क्या नोटिस की होगी, निफ़्टी में थोड़ा सा टारगेट प्लान कर सकते हैं पुट साइड थोड़ा सा बड़ा, क्योंकि निफ़्टी की क्लोजिंग नेगेटिव आई है बैंक निफ़्टी के मुकाबले। बैंक निफ़्टी की क्लोजिंग ऐसे सुधार करके यहाँ रेजिस्टेंस के पास क्लोजिंग आई है बैंक निफ़्टी की, और निफ़्टी की क्लोजिंग सपोर्ट के आसपास आई है, तो इसमें मोमेंटम मिल सकता है, थोड़ा सा स्पेस है। अब निफ़्टी में कॉल साइड थोड़ा सा पंगा पड़ने वाला है, बात को समझ रहे हो। अगर निफ़्टी फ्लैट खुले, गैप अप खुले, किसी भी सिचुएशन में जब तक ये तेईस हज़ार छः सौ के आसपास जाके एक स्विंग नहीं बना के और छः सौ को ब्रेक नहीं कर देती, ऐसा नहीं है कि गैप अप खुली सीधा ब्रेक कर दिया, नहीं, फिर फंस जाएंगे। यहाँ 600 के पास जाए, थोड़ा सा स्विंग बनाए, रीटेस्ट करे, अगर फिर से 600 के ऊपर निकल रही है, वो चाहे दोस्तों फ्लैट खुल के या फिर गैप अप, दोनों ही सिचुएशन में अगर ये इसके ऊपर ऐसे स्विंग बना के निकल रही है चाहे या फिर इसके ऊपर जाके स्विंग बना रही है, तो हम प्लान कर सकते हैं। ऊपर कोई रेजिस्टेंस है नहीं, सात सौ तक का हमको टारगेट देखने को मिल सकता है। पंद्रह बीस पॉइंट का सेल डाल के मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा, ठीक है। अब बात आती है गैप डाउन की। अब गैप डाउन कहाँ पे खुल रही है, जो बाउंस बैक एरिया है दोस्तों निफ़्टी के, ये भी नहीं है भाई इतना बाउंस बैक एरिया, तो सच बताऊं तो ये मैंने मार्क क्यों किया हुआ, शायद ओल्ड मार्किंग, हाँ नहीं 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 है भाई, है ये ओल्ड है, थोड़ा सा पुराना है, हल्का सा है, ज़्यादा नहीं कह सकते। 300 पे जाके इसको हम 300 ही कर देते हैं क्योंकि राउंड लेवल से रिकवरी थोड़ी सी जल्दी आती है, ठीक है। तो अगर निफ़्टी दोस्तों गैप डाउन खुलती है, सीधा 100 पॉइंट 50 पॉइंट गैप डाउन खुलती है, फिर आप इंतजार करना, फिर पुट साइड मत बैठना, फिर सारा स्पेस खत्म हो जाएगा निफ़्टी के पास। फिर मैं क्या करूंगा, थोड़ा सा इंतजार करूंगा, कहीं ना कहीं ये 300 के आसपास आए, आने के बाद एक डब्लू पैटर्न यहाँ पे बनाए, या फिर यहाँ पे इस तरीके का कोई प्राइस एक्शन बनाए, या फिर यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बनाए और उसका अगर हाई ब्रेक करते तो जो आज की क्लोजिंग है यहाँ तक के टारगेट के लिए दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के मैं कॉल साइड ही पसंद करूंगा। अगर दोस्तों गैप डाउन खुल के तुरंत रिकवरी आना शुरू होती है तो फिर ये जो आज का लो है इसको टच करके वापस नीचे गिर सकती है और फिर थोड़ा सा लोगों को उलझा सकती है। गैप डाउन खुल के जो आज का क्लोजिंग प्राइस है इसके ऊपर तब तक नहीं निकलती तब तक मैं बुलिश नहीं होने वाला हूं। मैं बैंक निफ़्टी पे ध्यान दे लूंगा, अगर बुलिश मार्केट हुई तो बैंक निफ़्टी पे ध्यान दे लेंगे, बियरिश मार्केट हुई तो निफ़्टी पे ध्यान दे लेंगे। बाकी ऑप्शन चेन भी मैं आपको दिखा देता हूँ और डेटा कैसा भी होगा अपडेट कर दूंगा मैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। निफ़्टी ऑप्शन चेन देखिएगा एक बार, वही है। अगर आप देखोगे तो दो लाख इकतीस हज़ार बैठे हैं मंदी वाले और दो लाख सात हज़ार बैठे हैं तेजी वाले, जिसमें से बारह हज़ार, साढ़े बारह हज़ार भाग भी गए। तो भाई अभी तो जंग का मैदान यहीं चला हुआ है। सपोर्ट देखिए कहाँ पे है, तेईस हज़ार चार सौ पे एक लाख बावन हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है तेजड़ियों का, एक केवल इक्यानवे हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है मंदड़ियों का। भाई ये इक्यावन इक्यानवे हज़ार भी कम नहीं है, क्योंकि अगर आप ध्यान से देखोगे ये इंदा मनी जाके राइट करके आए हैं कोल को एक सौ पैंसठ रुपये के प्राइस पे थीटा खाने के लिए। तो ये कोई छोटी बात नहीं, इतना इंदा मनी जाके इतनी, ये इक्यावन हज़ार ये डेढ़ लाख के बराबर है। तो सपोर्ट कहाँ पे है, तेईस हज़ार चार सौ पे है। अगर ये पाँच सौ के नीचे निकलती है तो ऊपर अगर आप रेजिस्टेंस देखोगे तो सेम टू सेम वही है, तेईस हज़ार छः सौ पे रजिस्ट तेजड़िए बैठे हैं अट्ठासी हज़ार, मंदड़िए बैठे हैं दो लाख इक्कीस हज़ार। हाँ ये ज़्यादा बैठे। तो रेजिस्टेंस पहला क्या हुआ, 600। गैप अप खुल के अगर 600 के ऊपर निकलती है तो फिर देखिए एक छप्पन का ओपन इंटरेस्ट तेईस हज़ार सात सौ पे है, केवल बाईस हज़ार के मुकाबले। तो यहाँ तक फिर हमको टारगेट देखने को मिल सकता है। और डाउन साइड तो भाई लास्ट 300 हो सकता है, क्योंकि 300 पे फिर से एक बत्तीस का ओपन इंटरेस्ट है। लेकिन ये तब काम करेगा भाई जब 10 बजे के बाद हम इसको चेक करेंगे। ऐसा नहीं कि सुबह उठते ही आप ऑप्शन चेन के भरोसे बैठ जाओ, नहीं, सेटल होने देना। 10 बजे के बाद हम देखेंगे किस तरीके से मार्केट मूव कर रही है, उसी तरीके से प्लान करेंगे। और जो भी डेटा, जो मैं पर्सनली जो डेटा बनाता हूं, अगर उसमें जो अपडेट करने लायक होगा मैं अपडेट करने की आपको पूरी कोशिश करूंगा। बैंक निफ़्टी को देखिए, इक्यावन हज़ार आठ, इक्यावन हज़ार सात सौ पे पचहत्तर हज़ार मंदी वाले, सैंतालीस हज़ार तेजी वाले, लेकिन सपोर्ट कहाँ पे है, इक्यावन हज़ार पाँच सौ पे, एक लाख ग्यारह हज़ार, एक लाख पंद्रह हज़ार। बताओ भाई ये इंदा मनी राइट करके गए, बात को समझ रहे हो। तो अगर मंदड़िए अगर ये डाउन साइड आती है फ्लैट खुल के तो 500 के आसपास से पहला चांस होगा रिकवरी करने का। अगर ये लेवल टूट जाता है तो ये ट्रैप हो जाएंगे, यहाँ पे पोजीशन प्लस हो जाएंगे और मार्केट 500-400 पॉइंट और नीचे जा सकती है, इक्यावन हज़ार के भी दर्शन करवा सकती है। ऊपर की साइड इक्यावन हज़ार आठ सौ के ऊपर निकला तो पहला रेजिस्टेंस बावन हज़ार का मिलेगा और इसके ऊपर निकल गई तो फिर बावन हज़ार चार सौ, बावन हज़ार पाँच सौ हमको देखने को मिल सकता है। बाकी इसको भी हम 10 बजे के बाद चेक करने की कोशिश करेंगे। डेटा मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अगर आपको हेल्प मिलती है डेटा वगैरह से या फिर वीडियो से तो कमेंट करके बताया करो, मैं हर एक कमेंट पढ़ता हूँ और इससे मेरा हौसला बढ़ता है, काफ़ी खुशी होती है जब मेरी वजह से कोई सीख रहा हो। भाई पैसे तो ले नहीं रहा हूँ मैं किसी से, तो फ्री में ही सिखा रहा हूँ ये चीज़ें। तो कमेंट करके जरूर बताया करो, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो ताकि जरूरतमंद लोगों तक आसानी से पहुँच जाए। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं दोस्तों के लिए एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय माता दी, जय हिंद।